वेलकम, जय हिंद डिफेंस एस्पिरेंट्स। आज के इस वीडियो में मैं गुरकीरत कौर आप सभी से डिस्कस करने वाली हूँ मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज 2022 की सबसे सटीक स्ट्रैटेजी। जब हम बात MNS exam की करते हैं और सन 2022 में कर रहे हैं तो मैं आपको बताना चाहती हूँ हम MNS exam को टोटल 3 पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, ठीक है। First is CBT, second is PAT and the third one is panel interview. तो आज के ये जो वीडियो है इसमें MNS 2022 के तहत मैं आपको तीन एस्पेक्ट्स के ऊपर ब्रीफ करने वाली हूँ, जिसमें CBT, PAT और Panel interview की तीनों की ही स्ट्रैटेजी रहेगी। बहुत ही सिंपल, छोटी सी सटीक वीडियो होने वाली है। आपको इस वीडियो में ना सिर्फ स्ट्रैटेजी जानने को मिलेगी बल्कि टिप्स और साथ ही साथ में अपडेटेड सिलेबस भी जानने को मिलेगा। लेसन प्लान भी प्रोवाइड करने वाली हूँ। तो बेहतरीन सी वीडियो है और ये अगले कुछ 10 से 15 मिनट आपके पूरे MNS एग्जामिनेशन के सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान बना देंगे। तो आइए शुरू करते हैं बिल्कुल टू द पॉइंट ये video without wasting any further time. सबसे पहले आइए बात कर लेते हैं MNS एग्जामिनेशन में CBT के बारे में, ठीक है। CBT आपका हो गया कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। तो आइए देखते हैं 2022 के तहत पहले रिक्वायरमेंट देख लेंगे, उसके बाद में देखेंगे पढ़ाई करनी कैसे है। देखिए CBT के तहत जो नोटिफिकेशन आपका मिलिट्री नर्सिंग सर्विस का निकला था उसमें एक पॉइंट था जिसमें लिखा गया था test of general intelligence and general English, TOGIGE, ठीक है। तो पूरे जो नोटिफिकेशन है उसके तहत आपके जो, अ, क्वेश्चंस आने हैं वो जनरल इंग्लिश व जनरल इंटेलिजेंस से आने हैं। टोटल 40 क्वेश्चंस आएंगे आपके, जो कि 80 मार्क्स के होंगे, यानी प्रत्येक क्वेश्चन 2 नंबर का होगा और नेगेटिव होगी 0.5 मार्क्स की। और पूरा ही आपको इस बार जो पेपर है वो 30 मिनट्स के अंदर कंप्लीट करना होगा, ठीक है। तो यानी कि 40 क्वेश्चन 30 मिनट में कंप्लीट करने हैं। छोटा सा पेपर होने वाला है, एमसीक्यू बेस्ड होगा, तो बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बस यहाँ पे एक एस्पेक्ट आपको समझने की ज़रूरत है कि आप एक चार्ट देख रहे होंगे आपके सामने, वहाँ मैंने जीके के साथ साथ में जनरल इंटेलिजेंस के सेक्शन में रीजनिंग को भी इंक्लूड कर दिया है। अब आप कहेंगे ऐसा कहीं नोटिफिकेशन में तो नहीं दिया है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा पीछे चले जाएं MNS 2021 में, तो वहाँ पे आप देखते थे कि वहाँ पे एक वर्ड यूज़ हुआ करता था जनरल इंटेलिजेंस। आपके सामने इस समय मैंने वो भी स्क्रीनशॉट लगा दिया है 2021 की नोटिफिकेशन का। यहाँ पे आपको पता है कि जनरल इंटेलिजेंस में जीके व रीजनिंग दोनों पूछे जाते थे, जिसमें कि करीबन 45-46 क्वेश्चंस आपके जीके के होते थे और 3 से 4 क्वेश्चंस आपके रीजनिंग के होते थे। तो वही कुछ आइडिया मैंने 2022 के लिए भी आपको दिया है कि इस बार भी अगर 20 क्वेश्चन हम मान के चल रहे हैं जनरल इंटेलिजेंस के, तो करीबन 17-18 क्वेश्चन आप जीके के मान के चलिए और 1 से 2 क्वेश्चन आप रीजनिंग के मान के चलिए, ठीक है। होप यहाँ तक आपको इतना क्लियर हो गया है।
यहाँ तक क्लियर होने के बाद में आइए छोटा सा मैं आपको PAT के बारे में भी बता दूंगी और साथ ही साथ में Panel interview. तो जैसे कि अब मैंने एक जनरल ब्रीफ में CBT को कवर किया है, अब आइए देख लेते हैं PAT के बारे में भी। सबसे पहले इस video में हम एक जनरल ब्रीफ कवर करेंगे, फिर मैं आपको बताने वाली हूँ स्ट्रैटेजी वाइज कैसे तैयारी करनी है। ठीक है, बात कर लेते हैं अगर हम साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट की, तो बच्चे जैसे कि आप सभी को पता है कि इस बार ये टेस्ट न्यूली इंट्रोड्यूस्ड है, तो है क्या बेसिकली ये क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन है। दो इसका जो स्कोर है वो कंसीडर नहीं किया जाएगा फाइनल मेरिट लिस्ट बनाने के लिए। अगर मैं एक बेसिक पैरामीटर पे देखूं कि PAT है क्या, तो बेसिकली ये एक आपका साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट कुछ एमसीक्यू बेस्ड टेस्ट होने वाला है, जिसमें तकरीबन मैं इस समय मान के चल रही हूँ कि आपके 40 क्वेश्चंस होंगे, 30 मिनट के अंदर आपको करने होंगे, जिसमें प्रत्येक क्वेश्चन के आपको 5 ऑप्शंस दिए होंगे, जिसमें से आपको एक ऑप्शन या दो ऑप्शन को आप टिक कर सकते हो, जिसमें कि ये नहीं होगा कि ये करेक्ट ऑप्शन है ये इनकरेक्ट ऑप्शन है, ऐसा कुछ भी नहीं है। एक बेसिक साइकोलॉजिकल बेस्ड टेस्ट होने वाला है जिसके कोई नंबर नहीं होंगे। आपको मैं बता दूं, एक AFMC MBBS के सिलेक्शन में एक टेस्ट होता है TOELR का, तो उसमें भी एक PAT टेस्ट कंडक्ट कराया जाता है। तो मुझे लग रहा है क्योंकि अब इस बार इन्होंने ये सारी चीज़ें नीट के थ्रू कर दी हैं, तो कहीं ना कहीं उसी पैटर्न के ऊपर बेस्ड आपका PAT का टेस्ट होने वाला है। तो इन जनरल है ये छोटा सा टेस्ट होने वाला है, इसके बारे में भी आगे मैं बताती हूँ। लेकिन ये जितना छोटा टेस्ट है उतना ही ज़बरदस्त आपके जो Panel interview है उसके लिए ये एक बेस होने वाला है। इसको ज़रूर ध्यान से आपको समझना है और इसको समझते हुए ही आगे बढ़ना है, तो ये इसको लाइटली नहीं लेना है। और आप समझ सकते हैं कि इस टेस्ट के बेसिस पे आपकी साइकोलॉजिकल असेसमेंट होगा, जिसके बेसिस पे आपके Panel interview के क्वेश्चंस निर्धारित किए जाएंगे। थर्ड जो आपका एस्पेक्ट आता है इस पूरे MNS 2022 में, वो है आपका Panel interview, जो कि बोर्ड ऑफ मेंबर्स होंगे, बोर्ड ऑफ ऑफिसर्स होंगे, एक डेसिग्नेटेड वैल्यू पे लेने वाले हैं। करीबन 4 से 5 पैनल ऑफिसर्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हो जो आपको इंटरव्यू करेंगे और ये सर्च करेंगे कि आप इंडियन आर्म्ड फोर्सेज में सर्व करने के लिए फिट हैं कि नहीं हैं। तो आप देख सकते हैं कि इस छोटे से एक ओवरव्यू से मैंने आपको तीनों ही चीज़ों का ओवरव्यू दे दिया है, जिसमें CBT हो, PAT हो और Panel interview हो, तीनों के ओवरव्यू आपको मिल चुके हैं। अब आइए फटाफट से हम डाइव इन करते हैं टॉपिक में और CBT स्ट्रैटेजी के बारे में जानते हैं बच्चे। देखिए सबसे पहली बात आप देख सकते हैं स्क्रीन पे एक छोटा सा वही चार्ट मैंने दोबारा मेंशन कर दिया है। तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है जब MNS 2022 की हम तैयारी कर रहे हैं, तैयारी भी सिर्फ कितने 40 क्वेश्चंस की करनी है, ठीक है, और 40 क्वेश्चन के लिए हमें पढ़ना बहुत सारा है, लेकिन इतना कितना पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, ये मैटर कर जाता है, राइट। तो मैटर करने के लिए हमें सबसे पहला पॉइंट जो मैंने लिखा हुआ है क्या है, राइट सिलेबस जानना जरूरी है। तो राइट सिलेबस कैसे जानेंगे? राइट सिलेबस जानने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, राइट, खुद से R&D करना पड़ेगा, तो वो वहाँ करने की जरूरत नहीं है। आपके लिए मैंने खुद ही राइट सिलेबस आप देख सकते हैं, आपके सामने एक स्लाइड है, जीके का पूरा सिलेबस मैंने इसमें अटेस्ट कर दिया है, जिसमें आप देख सकते हो कंट्रीज कैपिटल्स हो गया, करेंसी हो गया, एयरपोर्ट्स हो गया, पार्लियामेंट्स ऑफ द वर्ल्ड हो गया, Rivers, ports, national parks, invention से लेके पूरे लिस्ट ऑफ टॉपिक्स मैंने आपको दे दिए हैं जितने आपको एटलीस्ट पढ़ाई करने हैं जीके के लिए। एंड उसी के साथ साथ में मैंने आपको इंग्लिश का पूरा सिलेबस आप देख सकते हैं नेक्स्ट स्लाइड में मेंशन कर दिया है कहाँ से और कितना पढ़ना है, और साथ ही साथ में रीजनिंग का भी आपको एक इन जनरल सिलेबस प्रोवाइड कर दिया है, ठीक है। तो बस इसी को रेफर कर लीजिए, इससे बाहर आने और जाने की जरूरत नहीं है, पढ़ना नहीं है, इतना पढ़ लेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा, ठीक है। नेक्स्ट इज अंडरस्टैंड करिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के ट्रेंड्स को। भले इस बार पैटर्न एकदम नया होने वाला है, लेकिन फिर भी आपको जो पिछले साल के क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ये बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। तो उसके ट्रेंड को समझना है। ट्रेंड को समझने के लिए आपको करना क्या है, आप Centurion Defence Academy का जो MNS वाला चैनल है, आप इस पर जाके आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के वीडियोस देख सकते हैं, वरना उसके लिए भी परेशान मत होइए। मैं कुछ सेशंस आपके लिए प्रीवियस ईयर के शेड्यूल करवा दूंगी टीचर्स के द्वारा, ताकि आपको पूरे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का एक बार ओवरव्यू मिल जाए, जो कि आपको आने वाले दिनों में मिल जाएगा। तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है, just stay tuned, stay motivated to your work, ठीक है। थर्ड आपको क्या करना है, इंग्लिश में कैसे पढ़ाई करनी है। देखिए इंग्लिश को दो तरीकों से डिवाइड करना है, ग्रामर प्लस वोकैबुलरी, ठीक। ग्रामर के सब्जेक्ट्स, जो ग्रामर के टॉपिक्स हैं उस पर अपना फोकस करते रहिए। वोकैबुलरी कोई ऐसी चीज़ है कि जो कि बहुत वास्ट होती है, ठीक है। आप ये नहीं कह पाओगे कि नहीं मैंने सारा याद कर लिया। तो वोकैबुलरी में क्या करना है, डेली डेली टाइम डेडिकेट करना है, जहाँ से कुछ नया शब्द सीखने को मिल रहा है, सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, ईडियम्स, फ्रेसेस को सीखने का पूरा प्रयास करना है, ठीक। तो उसके लिए भी परेशान नहीं होना। अब बोलोगे कि अब इंग्लिश का टॉपिक पढ़ूँ कहाँ से, ये भी बड़ी समस्या है। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपको मैंने ये बुक देख रहे होगे ब्लैक कलर की इंग्लिश वाली, ये बहुत ही बेहतरीन बुक है मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज की तैयारी के लिए। अगर आप इंग्लिश की तैयारी सिर्फ करना चाहते हो तो इस बुक को परचेज करके इसमें सारा ग्रामर प्लस वोकैबुलरी का पोर्शन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको मिल जाएगा। इसको परचेज करने के लिए आप अमेजॉन पे जा सकते हो और वहां से भी परचेज कर सकते हो। तो आपको बहुत आसानी से ये बुक दो से तीन दिन में डिलीवर हो जाएगी और आप अपनी बेहतरीन तैयारी कर सकते हो टाइम से, ठीक है। नेक्स्ट मैं आपको बताना चाहती हूँ जीके के बारे में। तो जीके में आपका again static plus current affairs होता है। अब स्टैटिक जीके के लिए सिलेबस दे दिया है, बुक चाह रहे हो तो बुक ये जो येलो वाली है अमेजॉन पे अगेन आपको मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ऑर्डर कर सकते हो, ठीक है। और आप करंट अफेयर्स के लिए पूछोगे तो करंट अफेयर्स के लिए करना क्या है, आपको लास्ट सिक्स यानी कि जनवरी 2022 से करंट अफेयर्स पढ़ने हैं। तो उसके लिए परेशान मत हो, जनवरी 2022 से जो करंट अफेयर्स आपको पढ़ने हैं वो आप हमारे मेन Centurion Defence Academy के अगर मेन चैनल पे जाओगे तो डेली सुबह सात बजे से करंट अफेयर्स की क्लास आती थी। जनवरी से ही ये क्लास है तो आप उसको देख लो, उसको पढ़ लो, आप समझ जाओगे। नहीं हो पा रहा है इतने सारे लेक्चर्स कैसे देखूं, कैसे सेग्रीगेट करूं, तो उसके लिए परेशान मत होइए। आपको फिफ्थ अगस्त से Centurion Defence Academy की स्टूडेंट ऐप के MNS इंक्वायरी सेक्शन में ये सारे सेशंस में एक, एक ही साथ सेग्रीगेट करा दूंगी। पाँच अगस्त को आप इसको रिव्यू कर लेना एक बार ऐप में जाके, आपको एक ही जगह पे पूरे लेक्चर्स मिल जाएंगे। तो अगेन बिल्कुल परेशान नहीं होना है, आपको वो भी मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है reasoning. Reasoning verbal plus non verbal होता है, तो इसमें ज़्यादा फोकस नहीं करना है, एटलीस्ट इतना कि अगर बेसिक दो से तीन क्वेश्चन आए तो हम रिजॉल्व कर पाए, उतना तैयारी करना है। और बाकी ये है कि क्योंकि टाइम बहुत कम बचा हुआ है, करीबन thirty to forty five days, तो बहुत ही ज़्यादा वेल प्लान्ड वेल रिसर्च्ड तरीके से लेसन प्लान के अकॉर्डिंग पढ़ाई कर लीजिए। लेसन प्लान भी देखिए मैंने आपको अटैच कर दिया है। ये Centurion Defence Academy के CBT के ऑनलाइन व ऑफलाइन क्रैश कोर्स का प्लान है। बहुत अच्छा कोर्स है क्योंकि इस बार आपको CBT MNS जो 2022 का कोर्स है, इसमें ना सिर्फ CBT की PAT Panel interview तीनों की तैयारी है, प्लस तीन तीन महीने का MNS 2023 का कोर्स भी फ्री मिल रहा है, ठीक है। यदि आप अपनी मेहनत नहीं करना चाहते हो, चाहते हो कि सब कुछ बस किया कराया मिल जाए और हम बस याद कर लें, प्रैक्टिस कर लें और एग्जाम दे आएँ, तो आप इन कोर्सेज में एनरोलमेंट ले सकते हो, ठीक है। नहीं तो फिर भी मैंने आपको जो है लेसन प्लान, सिलेबस, आपको कंटेंट तक बता दिया कहाँ से पढ़ना है, आप इसको रिव्यू कर लीजिए, आप डेफिनेटली क्लियर कर ले जाएंगे। और अगर आप चाहते हो कि डिफरेंट इंग्लिश की बुक और जीके की बुक डिफरेंट डिफरेंट नहीं लेना चाहते हो, तो बेस्ट बुक अगर मैं आपको बताऊं, MNS की जो गाइड है सेंचुरियन की, जिसमें इंग्लिश और जीके, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो पांचों ही सब्जेक्ट्स दिए हुए थे। इस बुक का आपको बेनिफिट कहाँ मिलेगा, इसमें जो आपके Panel interview से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं वो सारी सीरीज हो गई, PIQ फॉर्म हो गया, वो सब चीज़ें इंक्लूडेड हैं। तो अगर आप एक इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, मल्टीपल नहीं, तो आप अमेजॉन से जाकर MNS की गाइड परचेज कर सकते हो, जिसमें आपको CBT का पूरा कंटेंट मिल जाएगा, इंटरव्यू का पूरा कंटेंट मिल जाएगा। अगेन वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा आपके लिए, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, इस पर आप जाके डेफिनेटली एक बार चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ PAT की स्ट्रैटेजी पे, that is psychological assessment test की स्ट्रैटेजी पे। आपको ये समझने की ज़रूरत है कि साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट जो बेसिकली है वो आपको जज करने वाला है आपकी ऑफिसर लाइक क्वालिटीज़ के लिए कि आप सिस्टम के जो अनुकूल हैं कि नहीं है, बेसिकली आप सिस्टम की रिक्वायरमेंट्स को पूरा करते हैं कि नहीं करते हैं। तो बेसिक एस्पेक्ट्स पे आपको इन जनरल अपने आप को सॉर्टेड रखना है, आपके जो आंसर्स देने का तरीका होना चाहिए वो प्रॉब्लम रिजॉल्विंग जो एटीट्यूड है आपका उसको रिफ्लेक्ट करते होना चाहिए है। आपको ये समझने की ज़रूरत है कि आपकी पर्सनैलिटी का टेस्ट है, तो जो आपके रिस्पॉन्सेज हैं वो आपके बगल वाले के नहीं हो सकते। जो आपके रिस्पॉन्सेज हैं वो आपके खुद के मेंटालिटी, आपके खुद के मेंटल स्टेट ऑफ माइंड को रिफ्लेक्ट करेंगे, साथ ही साथ में उन्हीं आंसर्स पे बेस्ड आपके क्वेश्चंस पुटअप किए जाएंगे। तो यदि आप सोचोगे भी कि नहीं मैं टेस्ट में बहुत अच्छा कर दूं दिखाने के लिए, लेकिन अगर आप बाद में अपने रिस्पॉन्सेज को Panel interview में जस्टिफाई नहीं कर पाए तो वही प्रॉब्लम होगी। तो करना क्या है, कुछ नहीं करना है, इसका गाइडेंस और असिस्टेंस लेना है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे इसको लाइटली लेंगे, असिस्टेंस और गाइडेंस नहीं लेंगे, बोलेंगे संभाल लेंगे, तो ये संभाल लेने वाला टेस्ट नहीं है। दो, ये बिल्कुल कंसीडर नहीं किया जाएगा मेरिट बनाने के लिए, लेकिन अगर ये बेस है आपके Panel interview का तो आप डेफिनेट सी बात है Panel interview में अच्छा परफॉर्म करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये एक ही ऐसा टेस्ट है जिसमें आप आमने सामने होगे आईओ के इंटरव्यूइंग ऑफिसर्स के सामने, तो वहाँ performance has to be best, right. And इसके लिए ऑफिसर लाइक क्वालिटीज़ जितनी भी हैं, माइंड, हार्ट, गट्स, लिम्ब से रिलेटेड, उसको समझिए, रिफ्लेक्ट करवाइए अपने अंदर। तो ये एक टोटली प्रैक्टिस टेस्ट है जो कि पर्सनालिटी रिपेयर करके होगा। इसका भी आपको पूरा गाइडेंस क्रैश कोर्स के तहत फ्री मिलने वाला है। तो अगर आप चाह रहे हो कि सब चीज़ें आपको पूरे तरीके से वेल स्ट्रक्चर्ड और प्लान मिले तो आप कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, उससे अच्छा आपके लिए सब्सटीट्यूट कोई है ही नहीं है। वरना वरी मत करिए, फिर भी Centurion Defence Academy हमेशा अपने स्टूडेंट्स के लिए फ्री लेक्चर्स लाती ही रही है, वो हम हमेशा लाते रहेंगे, परेशान मत होइए। फिर जो भी लिमिटेड कंटेंट आपको सेंचुरियन के MNS के यूट्यूब चैनल पे मिलेगा आप उसको रिव्यू करिए और उससे तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है Panel interview. Panel interview में देखिए ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ कि क्या क्या एस्पेक्ट्स होते हैं। तो बेसिकली Panel interview के लिए आपको करना क्या है, पीआईक्यू फॉर्म को फिल करना सीखना है। MNS का पीआईक्यू फॉर्म आपको डिफेंस गुरु के पेज में मिल जाएगा, अगर नहीं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर लीजिए। पीआईक्यू फॉर्म को कैसे फिल करना है इसको समझ लीजिए। अपने पीआईक्यू फॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चंस को प्रिपेयर कर लीजिए। अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन, सेल्फ इंट्रोडक्शन के क्वेश्चंस जितने भी होते हैं, अपने communication skills, body language, eye contact, sense of humour, personality development, इन सारे एस्पेक्ट्स पे आपको वर्क करना होगा, ठीक है। क्योंकि देखिए होता क्या है ना कि ये आप कैसे वर्क कर पाओगे जब तक आपको कोई फीडबैक नहीं देगा तब तक आपको नहीं समझ में आएगा। हम अपने तरफ से उतना ही जजमेंट लगा पाते हैं जितना हम अपने अंदर कमी देखते हैं, बट जब आपको कोई थर्ड पर्सन गाइड कर रहा होता है वो आपकी कमियां भी बताता है, आपको scope and areas of improvement भी बताता है। तो इसके लिए क्या होता है कि there is this team of expert जो आपको गाइड करती है, रिस्पॉन्सेज कैसे देने हैं, क्योंकि अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछ ले फॉर एग्जाम्पल कि आपने, आपकी वीकनेस क्या है, और मान लीजिए आपको गुस्सा बहुत आता है और आप कहें कि एंग्री मूड या मुझे बहुत गुस्सा आ जाता है, ये मेरी वीकनेस है, वहीं पे आपका काम खराब होता है। क्योंकि वीकनेस ज़रूरी नहीं है कि आपको ये बतानी है कि आप गुस्सैल हैं वो आपकी वीकनेस है, लेकिन अपनी वीकनेस को प्रेजेंट कैसे करना है, किस तरीके के शब्दों का आपको यूज़ करना है, ये इंपॉर्टेंट है। आप कहें कि आपको पूछा जाए कि आपको सजेशन देना है, कोई सजेशन दे दीजिए इंडियन आर्म फोर्सेस में, या आप आज इस, अ, MNS के इंटरव्यू देने के लिए आई हैं, पहली बार ऐसा प्रोसेस आपने देखा, आप सजेशन दे दीजिए। तो आप कैसा सजेशन दोगे? आपका सजेशन कंस्ट्रक्टिव होगा, आपका सजेशन जनरल नेचर का होगा, आपका, अ, स-, अ, जो सजेशन होगा क्या वो सिस्टम को तो नहीं क्वेश्चन मार्क कर रहा है, वहाँ पे आपके जो रिस्पॉन्सेज हैं वो जज किए जाते हैं। कितना मेच्योरिटी से, आपकी उम्र के अकॉर्डिंग कितनी मेच्योरिटी से और कितना इफेक्टिवली आप अपने आंसर्स को प्रोड्यूस करते हैं और सामने वाला समझ भी पाता है। तो आपके आंसर्स मैटर क्या करते हैं, आपका जवाब, राइट, और आपके जवाब देने का तरीका, और उससे भी ज़्यादा क्या मैटर कर रहा है, आपके आंसर की क्वालिटी, कंटेंट है कि नहीं है, फिलोसफिकल तो नहीं है। तो इन सारे एस्पेक्ट्स के लिए आपको अगेन Centurion Defence Academy में गाइड किया जाएगा बाय डिफरेंट एक्सपर्ट्स, और वो आपको आपके Panel interview के लिए प्रिपेयर कराएंगे, ठीक है। बट एज ऑफ नाउ अगर आप अपने लेवल पे तैयारी करना चाहते हैं, एटलीस्ट पीआईक्यू फॉर्म, पीआईक्यू से रिलेटेड जितने क्वेश्चंस बनते हैं, अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन, अपनी body language, eye contact, sense of humour, इन चीज़ों पे खुद से डेवलप करना, वर्क करना शुरू करें। आप प्रीवियस लेक्चर्स दे सकते हैं, जो लाइव लेक्चर्स हैं MNS Panel interview के एक्सपर्ट्स के ऑलरेडी पड़े हुए हैं चैनल पे, तो उनसे आप हेल्प ले सकते हो। एल्स मैं आपको यही कहूँगी कि एक सेल्फ प्रैक्टिस है, तो सेल्फ प्रैक्टिस है, सेल्फ एफर्मेशन टेक्निक के तहत, सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन के तहत आप इस पर वर्क कर सकते हो, या फिर आपके पास में एक मेंटोर होना चाहिए जो आपको साइड बाय साइड सही गाइडेंस देता रहे। ठीक है बच्चे, तो होप आज का ये छोटा सा वीडियो जिसमें मैंने आपको तीनों ही एस्पेक्ट्स के बारे में ब्रीफ किया है about the MNS CBT, PAT and panel interview, आपको लगभग स्ट्रैटेजी समझ में आ गई होगी और आप क्लियर हो गए होंगे कि अब आपको करना क्या है। So now decision is in your hands, time is with you, 30 to 45 days. Gear up, start preparing. ऐसे ही और वीडियोस देखना चाहते हो with reference to anything for MNS 2022 examination, please comment me in the comment section. I'll see to it and definitely try to bring out that content जो आपको हेल्प करे। With this, all the very best. Thank you. जय हिंद।